hi friends, आज बनाएंगे हम paneer की सब्ज़ी। तो paneer की सब्ज़ी आपने कई बार खाई होगी, मगर आप इस तरह से इस paneer की सब्ज़ी को बनाते हो तो बहुत ही जल्दी से बनकर ये तैयार हो जाती है, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना। शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने paneer लिया है और paneer के मैंने इस तरह से जो है पीस किए हैं, आप जैसे भी करने चाहो वैसे कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर मैंने प्याज ली है, ये देखिए, और इसके मैंने छिलके उतार लिए हैं।
छिलके उतारने के बाद हम प्याज के।
लंबे लंबे टुकड़ों में पतला पतला काट लेंगे। तो सारी प्याजों को हमें काट कर इस तरह से ही तैयार करना है, क्योंकि आज हम paneer जो बना रहे हैं उसके लिए ना ही हम प्याज पीसेंगे और ना ही प्याज को भूनेंगे। बहुत ही नए तरीके से बनाकर तैयार करेंगे और इस तरह से बहुत ही जल्दी से paneer बनके तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने प्याज को इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है और पतला ही मैंने इसको काटा है। उसके बाद हम इस तरह का जो चोकर आता है उसमें हमें इस प्याज को डाल देना है और इसको डालने के बाद जो है हमको इसके साथ में ही है जो हमें तीन चार हरी मिर्च इस तरह से टुकड़ों में काट कर इसमें डाल देनी है। उसके बाद हम इसको बंद कर देते हैं और हमें इस तरह से इसको चौक कर लेना है। तो यहाँ पर प्याज को जो है हम पीसेंगे नहीं और बस इस तरह से हमें इसको चौक कर लेना है। तो ये देखिए, इस तरह से ये तैयार हो जाएगी। उसके बाद हम इसको जो है निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हम इसको जो है एक प्लेट में लेंगे और प्याज को हम निकाल लेंगे। ये देखिए, हम इस प्याज को निकाल लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने दो तीन टमाटर को टुकड़ों में काटा है और इसको भी हम इसमें डाल देते हैं और इन टमाटर को भी हमें जो है इस तरह से ही चौक कर लेना है। इनको भी हमें पीसना नहीं है और बहुत ही नए तरीके से बनाएंगे और बहुत ही जल्दी से जो paneer है बनकर तैयार हो जाएगा। और ये देखिए, इस तरह से मैंने इनको कर लिया है। उसके बाद कढ़ाई को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है और इसमें हम जो है paneer को डाल देंगे। paneer को डालने के बाद आधा चम्मच मैंने इसमें हल्दी डाली है और आधा चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर इसमें डालेंगे और आधा चम्मच मैंने इसमें नमक डाला है। नमक डालने के बाद इसको जो है अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और मिक्स करते हुए ही हमें paneer को जो है फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर हम इसको हल्का सा गुलाबी होने तक ही फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो हमारा paneer जो है बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाएगा। उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। यहाँ पर देखिए, इस तरह से जी हल्का सा गुलाबी हुआ है और मैंने इस paneer को जो है निकाल लिया है।
और उसी बचे हुए ऑयल में हम डाल देंगे यहाँ पर जीरा। और जीरा डालने के बाद इसको हम चटकने देंगे और कुछ मसाले इसमें खड़े डालेंगे। तो यहाँ पर तीन चार तेज़पात के पत्ते, एक दौड़ा, एक दालचीनी, पाँच छः काली मिर्च और पाँच छः ही मैंने यहाँ पर लौंग दी थी और इसको मैंने डाल दिया। उसके बाद चौक की हुई प्याज को हमें इसमें डाल देना है। तो प्याज को हमें डालने के बाद में जो है इस तरह से थोड़ा सा हम इसको चला देंगे और हमें इसको जो है भून लेना है। और जब तक भूनना है कि जब तक हमारी प्याज अच्छी तरह से जो है ब्राउन ना हो जाए और बढ़िया सा इसमें जो है कलर ना आ जाए। और उसी के साथ मैंने यहाँ पर जो है सात आठ लहसुन की कलियों को कद्दूकस करके इसमें डाल दिया है। इसके साथ में ही हम इसको भी भून लेंगे। तो यहाँ पर हम इसको इसमें मिक्स कर लेते हैं और उसके साथ ही हम इसको भून लेते हैं। तो जैसे जैसे हमारी प्याज जो है भुनेगी उसी के साथ लहसुन भी भुन जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से प्याज जो है अच्छी तरह से भुनकर तैयार हो गई है। उसके बाद यहाँ पर हमने जो टमाटर चॉप किए थे उनको भी इसमें डाल दिया है और इनको भी हम इसी के साथ में जो है पकाएँगे। और जब तक पकाएँगे अच्छी तरह से टमाटर जो है इसमें सॉफ्ट ना हो जाए और अच्छी तरह से जो है पक ना जाए। तो इसी तरह से मैंने इनको पका लिया है। उसके बाद मैंने एक चम्मच इसमें हल्दी डाली है और एक चम्मच ही हम जो है इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच ही धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच ही गरम मसाला डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। तो यहाँ पर नमक मैंने पहले डाला था तो मैंने एक चम्मच ही नमक इसमें डाला है। तो यहाँ पर हम जो है इसको अच्छी तरह से मसालों को मिक्स कर लेंगे और इसको जो है हमें भुनने देना है। तो मसालों को जब तक भुनना है जब तक कि अच्छी तरह से ना भुन जाए। उसके बाद मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है इसमें, जो है मसालों को भून लेंगे तो इससे हमारे मसाले जो है जलेंगे भी नहीं और अच्छी तरह से भुनकर तैयार हो जाएँगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा हमारा मसाला भुनकर तैयार हो गया है। और उसके बाद जो है मसाला जब अच्छी तरह से भुन जाएगा तब हम इसमें डालेंगे paneer. जो हमने paneer को फ्राई किया था उसको हमें इसमें डाल देना है और paneer को हम इसमें अच्छी तरह से जो है मिक्स कर लेंगे। और इस तरह की ये देखिए ग्रेवी बहुत ही बढ़िया सी यहाँ पर बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर paneer को देखिए इस तरह से अच्छी तरह से हमें इसमें मिक्स कर लेना है।
और जो ग्रेवी है वो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने मिक्स किया है। उसके बाद हम जो है इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी कम ज़्यादा जैसा भी रखना चाहो वैसा आप इसमें रख सकते हो या फिर इसी तरह से भी इसको खा सकते हो। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। उसके बाद में मैं दोबारा से उसमें और पानी डाल रही हूँ क्योंकि पानी बहुत ही ज़्यादा कम है। तो पानी डालने के बाद अच्छी तरह से इसको जो है मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम जो है इसको ढककर रख देंगे और पकने देंगे। paneer जो है बहुत ही जल्दी से पककर तैयार हो जाता है। इसको पकाने में ज़्यादा टाइम जो है बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो यहाँ पर हम इसको पकने देंगे और और लगभग दो तीन मिनट बाद हम इसको जो है चेक कर लेंगे। और ये देखिए इसमें जो है बबल्स आ गए हैं और paneer जो है पकने लग गया है। तो इसको पकाने में तो टाइम नहीं लगता है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और दो मिनट के लिए और ढक देंगे। और ये लीजिए दो मिनट बाद जो है हमारा paneer बनकर तैयार है और बहुत ही प्यारा सा इसमें जो है कलर आया है और ये देखने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस नज़र आ रहा है। ये देखने में ही नहीं, खाने में भी उतना ही टेस्टी है। उसके बाद यहाँ पर एक चम्मच के लगभग मैंने paneer मसाला डाला है और इसको भी हम अच्छी तरह से जो है इसमें मिक्स कर लेंगे। इससे इसका बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाएगा। उसके बाद ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें डाल देंगे और धनिया डालने के बाद में जो है धनिया को अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेते हैं। और ये लीजिए बहुत ही टेस्टी सा यहाँ पर paneer बनकर तैयार हो गया है।
और ये लीजिए फ्रेंड, यहाँ पर हम इसको कर लेते हैं सर्व और बहुत ही जल्दी से ये paneer बनकर तैयार हो जाता है। इसको बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इसके लिए ना ही हमें प्यूरी बनानी है और ना ही जो है प्याज को पीस कर लेना है। तो यहाँ पर हमारी बहुत ही बढ़िया सी paneer की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और अगर आप चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.